Hello friends and welcome back to my channel Bengali Family in UAE जहां मैं बात करती हूँ UAE और ट्रावल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की तो दोस्तो अगर आपके डॉक्यमेंट्स ही हैं आपके पास पूरे डॉक्यमेंट्स हैं तो आपको एरपोर्ट में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी बट आपके उपर अगर कोई प्रावलम है तो फिर आपको ट्रावल करने से रोका जाएगा और आपके उपर हूज फाइन भी हो सकता है ऐसे ही एक केस की मैं बात आपके सामने आज करूँगी तो सबसे पहले मैं बता दू कि UAE में अगर आपके उपर कोई फाइन है किसी भी तरीके का फाइन है चाहे वो ओवरस्टे फाइन हो आपने लोन पे नहीं किया हो गाड़ी खड़ी हो फाइनांस से उसको पुरा नहीं किया हो या भी अगर कोई भी टाइप का ओवर स्टे हो वीजा कैंसल नहीं किया है कुछ भी है आपकी एमिरेट्स आइडी एक्सपार्ड है तो सारी चीज़ें जैसा कि आपको पता है यहाँ पे ऑनलाइन सिस्टम होता है तो सारी चीज़ें दुबई इमिग्रेशन जब होता है उनके पास पूरा रिकॉर्डेड होता है ठीक है आप ऐसा मस सोची उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं होगा और आप लोग एरपोर्ट से एक्जिट कर जाएंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो अगर ये सारे काम आप लोगों ने किये है और आपके उपर फाइन है तो आपको दुबई एरपोर्ट में ही फाइन अपना क्लियर करके उसके बाद ही जाना होगा अगर आपके उपर हुज फाइन है तो में भी आपको ट्रावल करने ना दिया जाए छोटा मोटा अगर फाइन है पांसो दिरम, हजार दिरम, बारासो दिरम ऐसे का फाइन है तो आप लोग एरपोर्ट में इसली उसको पे करके फिर आप लोग इमिग्रिशन क्लियर कर सकते हैं कोई भी नहीं रुकेगा बट ऐसे ही एक इंसान को पकड़ा गया जिसके उप़र 38,000 दिरम का ओवर स्टेफाइन था जिस्ट इमैजिन वो कबसे विदाउट वीजा रह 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 था और उसने सोचा कि मैं तो एक्जिट हो चाऊंगा एरपोर्ट में कुछ भी पता नहीं चलेगा 38,000 दिरम ठीक है तो उसको ट्रावल करने नहीं दिया गया उसको वापस UA के अंदर भेज दिया गया और उसको बोला गया कि आप पूरा fine pay कीज़े क्योंकि उसके पास उतने पैसे थे ही नहीं fine pay करने के लिए इसलिए amount जो कम होता है उसको airport में ही आप fine pay कर सकते हैं यूँकि आपके पास पैसे होता है लेकिन huge amount वालों को पकड़ा जाता है और उनको ऐसे ही नहीं छोड़ दिया जाता है उनको कैद किया जाता है उनके उपर सजा की सजा सुनाई जाती है उनको police बकाइदा उनको रखती है उसके बाद ही उनको जो करना हो जो भी उनको ठीक लगे वो चीज़ करती है तो आप बिल्कुल भी ऐसा मस सोचे कि without fine pay की आप लोग यहां से exit कर सकते हैं बहुत लोग message कर सकते हैं कि मेरे करते हैं मुझे कितना fine है उतना fine है तो I hope आपका answer clear हो गया होगा इस वीडियो में कि अगर आपके उपर fine है तो आप लोग नहीं exit कर सकते हैं आपको fine pay करना ही होगा तो guys I hope यह वीडियो आपको help हुई होगी और भी कोई question हो तो comment box में बता सकते हैं या इंस्टा में भी message कर सकते हैं कुछ important question हो तो मैं request करूँगी इंस्टा में ही message कीजिए क्योंकि मैं अभी इंडिया में हूँ तोड़ा reply करने में में मेरे को दिक्कत हो रही है तो इंस्टा में ही मैं आपको reply कर दूँगी तो guys मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ नहीं update के साथ तब तके लिए goodbye and take care